हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है कि इसके पहले simplification का सारा थ्योरी खत्म हो चुका है। इसके पहले simplification का छः लेक्चर हो चुका है, जिसमें हम लोग थ्योरी, जो simplification पे जो थ्योरी है, जो फार्मूला है, जो ट्रिक है, उसके बारे में बात किए थे और उस पर कुछ एग्जाम्पल्स पर भी बात किए थे। आज का जो बारी है, जैसा कि हम पिछले वीडियो में लास्ट टाइम बताए थे कि अगले जो वीडियो में हम जब आएंगे तो कुछ पिछले जो एग्जामिनेशन हुए हैं उनमें सेलेक्टिव क्वेश्चन, वहाँ से हमने सेलेक्टिव क्वेश्चन लिया और आपके सामने आज लाए हैं कि एग्जामिनेशन में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसे देखा जाए तो सारे जो भी थ्योरी बताए हैं उस पर सब पे दो दो तीन तीन एग्जाम्पल देकर सारे फार्मूला को क्लियर किया है। बट आज जो हम क्वेश्चन बताएंगे, जितना पढ़ाए हुए हैं रूट वाले जो क्वेश्चन है, प्लस माइनस के फॉर्म में, इन्फिनाइट के फॉर्म में, जितना भी कंसेप्ट दिए हैं सारे पे हम लोग आज बात करेंगे। इससे आपको दो फायदा होगा। पहला फायदा ये होगा कि आपका एग्जामिनेशन में कैसे पैटर्न होते हैं, पूछे जाते हैं, ऑप्शन कैसे होते हैं, वो तरीका पता चलेगा। और दूसरा ये होगा कि आप जितने इसके पहले पढ़े हैं छः लेक्चर तक, आज सातवां नंबर लेक्चर है जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आज इसके पहले जितने भी आप लेक्चर देखे हुए पढ़े हैं वो सारे लेक्चर यहाँ पे रिवाइज हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चन पे बात करते हैं। अब हर वीडियो की तरह फिर से हम बोल दें कि जो बच्चे अभी नए नए ज्वाइन किए हैं और डायरेक्ट ये वाला वीडियो देखेंगे उनको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि क्वेश्चन पे बात हो रही है। आपको हम बार बार बोलते हैं कि कोई भी अगर आप लेक्चर ज्वाइन करते हैं तो उसको शुरू से कीजिए। और अगला बात यह है कि अभी हम टारगेट बैच, कोई टारगेट बैच नहीं चल रहा है, फाउंडेशन चल रहा है, क्योंकि आपका पहले घर बनने से पहले पिलर तैयार होता है, बेस बनता है, दीवार जुड़ाता है, तब ढलाई होता है, छत वगैरह बनता है, तब आगे जाके प्लास्टर वगैरह जो भी घर का काम है वो होता है। तो पहले आपको घर बनाने से पहले आपको नींव दिया जाता है, उसके बाद धीरे धीरे दीवार वगैरह, पिलर, चौकी वगैरह, ये सब जो भी है घर का रूल रेगुलेशन, उसी तरह से आपका मैथ फाउंडेशन पढ़ाकर आपका मैथ का क्या कर रहे हैं, तैयारी करवा रहे हैं बेहतर ढंग से। अगर कोई बच्चे देख रहे होंगे रेगुलर, जितने भी बच्चे देखें, अभी हम जानते हैं कि बहुत सारे बच्चे अभी रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, क्योंकि बच्चे लोग को लग रहा है कि अभी एग्जाम थोड़े ही है, अभी क्लास थोड़ी ही स्टार्ट हुआ है। लेकिन मेरे भाई जब एग्जाम आएगा तो उसके बाद आपके पास टाइम कुछ लिमिटेड रह जाएगा। अभी आपके पास टाइम काफ़ी है तो टाइम को यूटिलाइज कीजिए। एक घंटा जो कहीं और देते हैं, यहाँ पे तो 40-45 मिनट देना है।
और उसको आप रिवाइज कीजिए, ज़्यादा देर नहीं, 24 घंटा में ज़्यादा देर नहीं देना है, जो हम पढ़ाए उसको पढ़ लीजिए और एक बार घर पे एक घंटा टाइम दे दीजिए, मैथ्स आपका सही हो जाएगा। यानी देखा जाए तो मैथ्स पे दो घंटा टाइम देना है, एक घंटा चालीस मिनट, जो चालीस मिनट या एक घंटा का जो क्लासेस होता है वो, और उसका पढ़ा हुआ घर पे किसी भी टाइम में देख लेना। और ये जो वीडियो है, ऐसा तो नहीं है कि आपको कहीं पे घर पे ही पढ़ना है, कहीं पे भी आप है चालीस मिनट का टाइम निकाल लीजिए, पैंतालीस मिनट का टाइम निकाल लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चन पे। जैसे हम आपके सामने कुछ क्वेश्चन लेकर आए हैं, जैसे ये पहला नंबर क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं ऐसा हम पैटर्न आपको बताए हुए हैं और आपको हम बताए हुए कि जब ऐसा पैटर्न हो, याद होगा शुरू में ही ऐसा पैटर्न बताए थे, याद होगा इस तरह का पैटर्न, धीरे धीरे सब याद आने लगेगा, याद होगा इस तरह का पैटर्न आपको हम बताए थे इन्फिनाइट तक, याद होगा आपको। और इसको एक्स माने थे और यहाँ से हम एक्स का फॉर्मूला निकाले थे, याद होगा एक्स का हम यहाँ से क्या निकाले थे, फॉर्मूला निकाले थे और आपको हम बताए थे। इसका फॉर्मूला क्या बताए थे मेरे भाई, याद है, four A plus one minus one by two, याद होगा। और यही अगर क्वेश्चन प्लस में रहता तो यहाँ पे प्लस दे देते हैं। इस फॉर्मूला पे हम लोग बनाएंगे, याद होगा। दूसरा तरीका हम ये बता दिए तो फॉर्मूला पे हुआ कि अगर यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कोई कोफिशिएंट नहीं है, कोई कोफिशिएंट है नहीं है, कोफिशिएंट मतलब जो गुना के रूप में कोई डिजिट नहीं है, तो यहाँ पे एक छिपा हुआ है। जब एक छिपा हुआ है तो बहत्तर को दो पार्ट में ऐसे तोड़िए कि गुना करने पर बहत्तर आ जाए और उसी को घटाने पर वन आ जाए। तो आप चाहिएगा तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, आठ नवा बहत्तर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, आप आसानी से लिख सकते हैं। थोड़ा सा रुकिए, कुछ कलर चेंज कर ले। चलिए मान लीजिए इसको आप चेंज कीजिएगा तो क्या होगा, आठ नवा बहत्तर, आठ में नौ से गुना कीजिएगा तो बहत्तर आएगा। पहले डायरेक्ट बता रहे हैं तब फॉर्मूला पे बताएंगे। तो आठ नवा बहत्तर आएगा, चूंकि माइनस पे क्वेश्चन है, अब जब ये माइनस पे क्वेश्चन है तो माइनस में छोटा वाला वैल्यू होता है, तो इसका आंसर क्या होगा, आठ। कितना जल्दी बन गया, ये सब ट्रिक आपको बता चुके हैं। अगर यही क्वेश्चन सपोज प्लस में रहता, मान लीजिए किस में रहता, ये आपका प्लस में रहता, मान लीजिए ये प्लस में रहता क्वेश्चन, इसका आंसर क्या होता, नौ होता। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन को चीज में है, माइनस में। जब माइनस में है तो छोटा वाला वैल्यू रहेगा, अगर प्लस में रहता तो बड़ा वाला वैल्यू। अब इसको फॉर्मूला से जरा बनाकर देखिए, अब इसको हम लोग किस पे बनाएंगे, फॉर्मूला पे बनाएंगे। तो रूट अंडर फोर ए, ए के जगह पर कितना है बहत्तर प्लस वन माइनस वन बटा में टू। अब इसको इंटू जरा कीजिए, चार दूना आठ, सच्चौक अट्ठाईस, अब प्लस वन दो सौ अट्ठासी plus one minus one by two. इसको जोड़ेंगे तो दो सौ नवासी आएगा, अब माइनस वन बाई टू होगा।
दो सौ नवासी का आप स्क्वायर रूट जानते हैं कि सत्रह होता है और माइनस वन बाई टू, सत्रह में से एक गया सोलह, सोलह बटा दो कट कर कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। तो आप अगर इस तरीका को ट्रिक भी याद नहीं है, फार्मूला याद है तो आप बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो हम फार्मूला क्यों याद करेंगे, हर जगह तो फार्मूला का जरूरत नहीं है। जहाँ पे लगता है कि सेकेंड में क्वेश्चन बनेगा, बताइए ये सेकेंड में बनेगा कि नहीं। अगर आपके पास कंसेप्ट है तो आपको इतना करने का जरूरत नहीं है। क्वेश्चन दिखिएगा, आठ नवा बहत्तर, आठ मार दीजिएगा, आप आगे बढ़ जाइएगा। उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे एक्स और वाई का वैल्यू दिए हुए हैं और कह रहा है कि बताइए इसका संबंध क्या होगा। तो देखा जाए तो इसके पहले वाला क्वेश्चन है कि नहीं, बहत्तर बहत्तर बहत्तर, यहाँ पे देखिए छः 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 प्लस में है और माइनस में है, तो इसको पहले डायरेक्ट बनाते हैं। तो सिक्स को क्या लिख सकते हैं, टू और थ्री। सिक्स को क्या लिख सकते हैं, टू और थ्री लिख सकते हैं। क्योंकि ये प्लस में है तो यहाँ एक्स का वैल्यू थ्री होगा और यहाँ पे वाई का वैल्यू कितना आएगा, टू आएगा आएगा। अब इसमें हम लोग चेक करते हैं कि कौन सा संबंध सही है। तो जरा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे x माइनस वाई बराबर वन है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे ध्यान से समझिएगा हम क्या कहना चाह रहे हैं। अगर यहाँ पे ये हटा दे, ये प्लस वाला इधर क्या हो जाएगा आपका, माइनस हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, माइनस, और यहाँ पे बराबर में जीरो कर देगा, कर देगा कि नहीं कर देगा, ये भी है। अब चलिए यहाँ पे देखिए अब कौन सा संबंध होगा, तो जरा देखिए तो यहाँ पे x minus y minus one बराबर जीरो, एक्स का वैल्यू यहाँ थ्री रखिए, क्या रखिए, थ्री, क्या रख दिया हमने यहाँ पे थ्री रख दिया, और y का वैल्यू माइनस सॉरी टू है, कितना है, टू है, और यहाँ माइनस है, कट के जीरो आ गया। इस ये जो वैल्यू है आपका x बराबर थ्री और y बराबर टू, इस इक्वेशन को सेटिस्फाइड कर रहा है, x बराबर थ्री y बराबर टू, तो ऑप्शन कौन सा जाएगा, ए। अब ये वैल्यू आप दूसरे इक्वेशन में रख के देखिए नहीं आएगा। x की जगह पर यहाँ पे थ्री रखिए और यहाँ पे दो रखिए और माइनस वन, तीन आ दो पाँच, पाँच में से एक गया चार, चार नहीं है जीरो है, आई बात समझ में। फिर यहाँ पे रखिए x की जगह पर थ्री, y की जगह पर क्या रखिएगा टू और प्लस वन, तीन एक चार, चार में से दो गया यहाँ पे दो होगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा दो, यहाँ पे दो आ गया और यहाँ पे कितना आ गया चार आ गया, बराबर में जीरो लाना है तो ये वाला तो ऑप्शन होगा नहीं, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अगर यहाँ बात करें तो तीन प्लस दो प्लस एक कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, ये भी आपका ऑप्शन नहीं होगा। तो पहला ही इसका ऑप्शन आंसर हुआ। कैसे, इसका गुणनखंड करके। अगर कोई बच्चा इसी क्वेश्चन को फॉर्मूला से बनाएगा, दोनों तरीका बता रहे हैं क्योंकि आपको फॉर्मूला भी याद हो जाए। तो x का फॉर्मूला अभी बताया है इसके पहले कि x का फॉर्मूला माइनस में ये होता है, अगर प्लस में रहेगा तो माइनस की जगह पर क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। तो root under four a plus one plus one by कितना, टू। यहाँ ए के जगह पर क्या रखना है, सिक्स रखना है। सिक्स रखिएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार गुना छः Plus one plus one by कितना? टू, छः चार की चौबीस एक पच्चीस, और पच्चीस का वैल्यू कितना होता है? पाँच प्लस एक बटा दो, कितना आ गया? पाँच एक छः बटा दो, दो तिया छः। अब जरा देखिए यहाँ x का वैल्यू थ्री आया था। फिर अगर इसको बनाते हैं, मान लीजिए ये y बराबर है तो y का फॉर्मूला माइनस में क्या होगा? Four a plus one minus one by कितना? Two, minus one by two. अब फिर से यहाँ पे सिक्स रखिएगा, सिक्स प्लस वन, और फिर फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा? माइनस वन बाई टू। यहाँ पे पच्चीस, पच्चीस में से पच्चीस का और गुण क्या होगा? पाँच, पाँच में से एक गया चार होगा, तो चार बटा दो, फिर से ये कट गया, कितना आ गया? दो आ गया। तो देखिए यहाँ भी x का वैल्यू थ्री, y बराबर टू, तो आपको फॉर्मूला से बनाने का जरूरत नहीं है, आप ऐसे क्वेश्चन को डायरेक्ट बना सकते हैं, बस आपको समझने के लिए। अगला क्वेश्चन ये वाला टाइप आ गया 63, ये अब आ गया इनटू के फॉर्म में, ये आपका क्वेश्चन आ गया। अब जरा ध्यान दीजिए, इसको भी आप दो तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पे इनटू के फॉर्म में क्या है, बाहर में टू, तो तिरसठ को दो पार्ट में इस तरीका से तोड़िए कि आपका गुना करने पर 63 आ जाए और जोड़ने या घटाने पर क्या आ जाए, यानी घटाने पे दो आ जाए। सतनावा तिरसठ, नौ में से सात जाएगा, दो बचेगा कि नहीं, और गुना करेंगे तिरसठ। क्योंकि ये प्लस में क्वेश्चन है तो आंसर बड़का होगा, यानी आंसर कौन सा होगा, सी होगा। बट अगर इसी को फॉर्मूला से बना रहे हैं, याद कीजिए, तो आपको याद होगा ये किस फॉर्मूला पे बनेगा, हमको आपको याद दिला देते हैं। जैसे x बराबर हम यहाँ पे दे दे, x बराबर root under a plus b root under a plus b root under a plus b dot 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 infinite तक। तो यहाँ पे हम बताए थे कि x का फॉर्मूला आपका क्या होगा, याद है कि नहीं याद है? इसका फॉर्मूला होता है root under four a plus b square plus b by कितना, टू होता है। जरा वैल्यू रख के देखिए, फोर ए, ए के जगह पर हम क्या लिख देंगे, sixty three plus b square यानी टू का होल स्क्वायर, इसमें ए के जगह पर सिक्सटी थ्री है और बी के जगह पर कितना है आपका, टू है। अब यहाँ पे देखिए प्लस बी के जगह पर क्या लिख देंगे, टू, अब बटा में कितना हो जाएगा, दो। यहाँ पे सिक्सटी थ्री में फोर से मल्टीप्लाई कीजिए, चार तिहाई बारह के दो हो जाएगा, एक बचेगा छः चार के चौबीस एक पच्चीस और दो का स्क्वायर चार हो जाएगा। अब प्लस कितना, टू, ये दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ छप्पन प्लस टू बाई टू। दो सौ छप्पन का वर्गमूल आपको जो मालूम होना चाहिए कि सोलह होता है, अब प्लस टू बटा में टू, सोलह और दो कितना हो जाता है, अट्ठारह, और ये कट के कितना आ जाता है, नाइन। तो क्या आपको अगर क्वेश्चन तरीका ट्रिक है आपके पास, ट्रिक का हम कंसेप्ट आपको पहले ही बता चुके हैं और यहाँ भी बता रहे हैं कि ये कैसे बना। अगर आप ऐसे ही बना लिए तो ऐसे बनाने का जरूरत नहीं है, बस आपको हम कंसेप्ट को क्लियर कर रहे हैं कि पीछे जो आप पढ़े हैं वो आपको याद आ जाए। अगला क्वेश्चन पे आइए। अब देखिए वही क्वेश्चन यहाँ पे माइनस आ गया।
अब यहाँ पे देखिए मल्टीप्लीकेशन करने पर 83 लाना है और माइनस करने पर क्या लाना है, थ्री। तो अट्ठासी तिरासी को यहाँ पे तिरासी नहीं अट्ठासी होना चाहिए। देखिए यहाँ सब जगह अट्ठासी है, यहाँ पे मिस्टेक है, यहाँ पे आप क्या कर दीजिए अट्ठासी कर दीजिए। यहाँ पे हम लोग क्या कर देते हैं अट्ठासी, इसको हम बना देते हैं, ये अट्ठासी है। अब अट्ठासी को हमको दो पार्ट में तोड़ना है, तो इसको अगर आप चाहिएगा तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी लिख सकते हैं, क्योंकि ग्यारह में से आठ जाएगा तीन बचेगा और गुना करेंगे तो एट्टी एट आ जाएगा। क्योंकि माइनस में क्वेश्चन है तो माइनस में ये क्या हो जाएगा, छोटका आंसर होगा, यानी कौन सा आंसर होगा, ये आठ आंसर होगा। कौन सा होगा, आठ। अगर यही प्लस में रहता तो आंसर कौन होता, ग्यारह होता। आई बात समझ में? तो आंसर कौन सा हुआ आपका, एट हुआ। अगर इसी को आप फॉर्मूला से बनाना चाहते हैं तो इसका कौन सा फॉर्मूला लगेगा, रूट अंडर। जैसे यहाँ पे जो फॉर्मूला लगा है प्लस में, तो इसी को आप कौन चीज में लिख दीजिए, माइनस में। तो फॉर्मूला क्या होगा, four A plus B square minus B, अब बाई कितना, टू। अब यहाँ पे जरा वैल्यू रखिए, फोर ए, ए के जगह पर क्या लिख देंगे, एट्टी एट, अब प्लस बी स्क्वायर, तो बी के जगह पर क्या लिख देंगे, थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री बटा में कितना हो जाएगा, दो। इसको मल्टीप्लाई कीजिए, और चौका बत्तीस के दो तीन, और चौका बत्तीस और तीन कितना हो जाएगा, पैंतीस, और प्लस कितना, नौ, और माइनस तीन बटा में कितना हो जाएगा, दो। इन दोनों को जोड़िएगा तो आपका आएगा तीन सौ इकसठ माइनस तीन बटा दो। आपको मालूम होना चाहिए, आपको याद होगा कि तीन सौ इकसठ का जो स्क्वायर रूट होते हैं वो नाइनटीन होते हैं। माइनस थ्री बटा में कितना, दो। नाइनटीन में से थ्री जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन बाई टू होगा, कटेगा कितना आएगा, एट। तो आप देख रहे हैं उसी क्वेश्चन को अगर हम बना रहे हैं किससे, ट्रिक से भी बना रहे हैं तो वही आंसर आ रहा है, और अगर आपका, अगर आपका फॉर्मूला से बनाइएगा तो यही आपका आंसर आएगा। तो बनाने में फायदा तो यही है, ये वाला जो तरीका आपको हम बता रहे हैं और पहले भी हम आपको बता चुके हैं। अगला क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन आ गया five plus five plus five. पहला जो क्वेश्चन बनाए हैं देख सकते हैं, ये जो पहला क्वेश्चन बनाए हैं अगर ये प्लस में है, यहाँ पे प्लस में रहता है, इस तरह से क्वेश्चन बताए हैं ना, तो आपको याद होगा जब थ्योरी क्लास पढ़ा रहे थे तो वहां पे हम आपको बताए हुए थे कि हर जगह आपको फैक्टर वाला तरीका यूज नहीं होगा, तो वहां पे फॉर्मूला जरूरी है। तो ऐसे क्वेश्चन को अगर आप बनाना चाह रहे हैं तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, यहाँ पे x बराबर root under four A plus one plus one by two. हम प्लस में क्यों दिए, क्योंकि प्लस में क्वेश्चन है। अब जरा देखिए ऑप्शन कुछ और है, याद कीजिए आपको हम रेंज निकालना सिखाए हुए थे। किसको निकालना सिखाए थे, रेंज। रेंज कैसे निकलेगा पहले समझिए। तो यहाँ पे पहले x का वैल्यू निकालिए, तो a के जगह पर क्या लिख देंगे, five plus one plus one by कितना, टू। ये कितना हो जाएगा, इक्कीस प्लस वन बाई टू। हमने x का वैल्यू आसानी से निकाल लिया कि यहाँ पे x का वैल्यू क्या होगा। अब जब रेंज निकाला जाता है तो आपको हम सिखाए हुए ये x का वैल्यू हो गया, किसका वैल्यू, ये आपका एक्स का वैल्यू हो गया, ये आपका एक्स का वैल्यू हो गया twenty one plus one by two. अब हम आपको सिखाए थे कि जब रेंज निकलना हो तो जो यहाँ पे 21 देख रहे हैं, 21 से छोटा जस्ट बाद वाला ऐसा कौन सा नंबर है जिसका आप वर्गमूल निकाल सकते हैं। तो 21 से छोटा 20, 20 का नहीं निकाल सकते हैं, नहीं निकलेगा, 19 का नहीं निकलेगा, 18 का नहीं निकलेगा, 17 का नहीं निकलेगा, बट 16 का निकल जाएगा। तो इसके जगह पर 16 रखिए, 16 प्लस वन बाई टू, इससे छोटा यानी इससे ये बड़ा वैल्यू होगा, होगा कि नहीं होगा, यहाँ पे ये बड़ा वैल्यू होगा। और फिर इससे एक बड़ा देखिए, तो 21 से बड़ा कौन है, 25, तो इससे वो बड़ा होगा, तो 25 प्लस वन बाई टू। यही रेंज निकालने का तरीका है। यानी जो वैल्यू आया उसके पहले वाला एक नंबर ले लीजिए जिसका आप स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, और उसके बाद वाला, और ये जो वैल्यू होगा इससे बड़ा होगा, जिधर मुंह खुला हुआ रहता है वो बड़ा होता है, और जिधर नोखी निकला रहता है वो छोटी, जिधर नोक उधर छोट। अब इसको निकालिए, 16 का वर्गमूल आप जानते हैं कि 4 होता है, चार एक पाँच, पाँच बटा दो, और यहाँ हो गया रूट अंडर इक्कीस प्लस वन बाई टू, और यहाँ पच्चीस का वर्गमूल पाँच, पाँच आ एक कितना हो जाएगा छः बटा दो। ये अगर आप काटिएगा तो तीन मर्तबे और ये काटिएगा तो ढाई मर्तबे, यानी अगर देखा जाए तो 2.5 से बड़ा है root under twenty one plus one by two और थ्री से क्या है छोटा है। तो अब जरा देखा जाए ये जो वैल्यू है ढाई से बड़ा है और तीन से छोटा है। हम अगर रेंज पूछे तो कह सकते हैं कि ये जो वैल्यू है दो और तीन के बीच में। अब यहाँ पे देखिए एक और दो के बीच में तो होगा नहीं, चार और पाँच के बीच में तो होगा नहीं, तीन से चार के बीच में तो होगा नहीं, तो ऑप्शन कौन सा जाएगा बी नंबर, क्योंकि ये जो वैल्यू है अढ़ाई और तीन के बीच में है। तो अढ़ाई है तो हम ये भी तो बोल सकते हैं दो और तीन के बीच में है, एक और तीन के बीच में है। यहाँ एक और तीन कहीं ऑप्शन नहीं दिया है। अगर यहाँ पे एक और ऑप्शन दे देता, एक और तीन दे देता, तो हम ये भी बोल सकते थे कि ये जो वैल्यू है एक से बड़ा है और तीन से छोटा है, लेकिन ऑप्शन क्या दिया है दो और तीन से छोटा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या निकालना था मेरे भाई, रेंज निकालना था। रेंज का हिंदी सीमा होता है कि इसका वैल्यू, इसका रेंज निकालना है, तो रेंज निकालने का तरीका आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अब एक काम आप, आप, आप लोग को ये भी सब आ, सोच रहे होंगे यहाँ पे फैक्टराइज क्यों नहीं किए, जैसे इसके पहले वाला क्वेश्चन है फैक्टराइज करके बना लिए, तो ये वाला क्वेश्चन को फैक्टराइज क्यों नहीं किए। जब बाबू थ्योरी क्लास पढ़ा रहे थे मेरे भाई, तो वहां पे बताए हुए थे कि सारे क्वेश्चन का आप फैक्टर नहीं कर सकते, और जिस क्वेश्चन का फैक्टर नहीं होगा वहां पे आपको फॉर्मूला से ही बनाना पड़ेगा। तो ना आपको हम फॉर्मूला बताए थे, और क्या आपको हम फॉर्मूला इसी तरह से नहीं बोल दिए थे कि इस क्वेश्चन में ऐसा फॉर्मूला लगा दीजिए। आपको हम प्रूवमेंट के साथ बताए हुए थे कि कैसे आपको फॉर्मूला ये कहाँ से और कैसे आया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो जरूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन ये है, उसी तरह का क्वेश्चन है, इसमें भी रेंज निकलना है, वो प्लस में था और ये कौन चीज में है, माइनस में है। तो इस क्वेश्चन को अगर आप बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले इसका तो फैक्टर होगा नहीं पाँच का, तो एक्स का जब आप कीजिएगा तो फॉर्मूला क्या लिखेंगे, four A plus one minus one by कितना, टू। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, four into five plus one minus one by two, ये कितना आ जाएगा, इक्कीस और माइनस वन बाई टू। अब ये x का वैल्यू आ गया। अब जब रेंज निकलना है तो पिछले क्वेश्चन की तरह वैल्यू निकालने के बाद जब आपको रेंज निकालना है तो ये वाला वैल्यू कितना आया है, इक्कीस माइनस वन बाई टू। इससे छोटा वैल्यू देखेंगे, इससे छोटा, तो इक्कीस से छोटा कौन ऐसा डिजिट है जिसका आप स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, तो आप बोलिएगा सर हम सोलह का निकाल सकते हैं, सोलह माइनस वन बाई टू, और इक्कीस से बारह कौन होगा, पच्चीस होगा, अब माइनस वन बाई टू। इस क्वेश्चन में भी क्या निकालना है आपको, रेंज निकालना है। आप कहिएगा सर कैसे पता चला कि रेंज निकलना है, तो ऑप्शन से पता चल रहा है कि इसका वैल्यू किसके किसके बीच में होगा, किसके किसके बीच का कहने का मतलब इसका रेंज निकलना है। अब रेंज निकालिए, सोलह का वर्गमूल कितना होता है, चार, चार में से एक गया तीन, तीन बटा दो। इक्कीस का वर्गमूल डेसिमल में जाएगा, हमको डेसिमल में जाना जरूरत नहीं है। पच्चीस का वैल्यू पाँच, पाँच में से एक गया चार, चार बटा दो। इसको जब काटिएगा तो ये कटेगा आपका कितना, वन पॉइंट फाइव, और ये आपका कितना और से कटेगा, दो, यानी इसका वैल्यू वन पॉइंट फाइव से बड़ा है और दो से छोटा है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो वैल्यू है एक और एक और किसके बीच में है, दो के बीच में है। बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि डेढ़ और दो है तो ये भी बोल सकते हैं एक और दो के बीच में है। ऑप्शन देखिए, पहला ही ऑप्शन है कि एक और दो के बीच में होगा, चार पाँच तो होगा नहीं क्योंकि चार पाँच तो है ही नहीं, तीन चार होगा नहीं, दो तीन होगा नहीं, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू कितना है दो, तो सारा वैल्यू छटकर कौन सा आ गया आपका ऑप्शन नंबर ए आया। उम्मीद है कि इस तरह का भी क्वेश्चन अगर एग्जामिनेशन में आ जाए रेंज निकालना, तो आप घबराइएगा नहीं और आसानी से आप बना सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फिर से देखिए एक क्वेश्चन आ गया seven minus three, seven minus three, seven minus three. ऐसा क्वेश्चन अभी जस्ट आपको हम बताए हुए हैं। ऐसे क्वेश्चन को जब बनाना है तो आप देखिए, याद कीजिए ये वाला क्वेश्चन, ये वाला ऐसा ही ना क्वेश्चन है, तो इसमें आप फैक्टर कर ले रहे हैं तो बड़ी आसानी से वैल्यू निकाल लिया और इसको हम फॉर्मूला से भी बता दिए। लेकिन आप देखिए इस क्वेश्चन को आप इसके बाद वाला है। ये जो क्वेश्चन है इसका आप सेवन को ऐसा कोई भी तरीका नहीं है कि सेवन को दो पार्ट में तोड़िए इस तरह से कि गुना करने पर आपका सेवन आ जाए और घटाने पर तीन आ जाए, यानी ये फैक्टर नहीं होगा। जब फैक्टर नहीं होगा भाई मेरे तो हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे। क्या लगाएंगे, फॉर्मूला। तो x बराबर फॉर्मूला क्या होगा, root under four A plus B square minus B बटा में टू। ऐसे क्वेश्चन में ऐसा ही फॉर्मूला लगाते हैं। आपको थ्योरी क्लास में बता दिए और अभी थोड़ा देर पहले भी आप देख सकते हैं ये वाला क्वेश्चन बताया है, ये वाला देखिए यही ना है, इसी का पैटर्न करना है। अट्ठासी माइनस तीन है और यहाँ पे क्या है आपका सेवन माइनस तीन है। अब चलिए यहाँ पे आप वैल्यू रखिए। अब यहाँ पे आप ए के जगह पर क्या लिख दीजिएगा सेवन, बी के जगह पर क्या लिखिएगा थ्री का स्क्वायर, और यहाँ पे यहाँ पे अगर हम कहें कि जरा बी के जगह पर क्या रखिएगा, तो बी के जगह पर क्या रखिएगा थ्री, और बाई कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। ये हो गया सच्चौक अट्ठाईस प्लस तीन का स्क्वायर नौ माइनस थ्री बटा में दो। इसको अगर आप करते हैं, जोड़ते हैं तो root under thirty seven minus three by two. आप थर्टी सेवन का तो स्क्वायर रूट निकाल नहीं सकते हैं, जब स्क्वायर रूट नहीं निकाल रहे हैं तो आपका यही ऑप्शन हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा, ए नंबर जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये सारा बात पीछे का रिवीजन हो रहा होगा। तो आप देख सकते हैं मेरे भाई, क्वेश्चन एग्जामिनेशन में जो पूछे जाते हैं इसी तरह के, आप पहले का पेपर उठाइए कोई भी एग्जाम का, आपको वन डे जो एग्जामिनेशन है, जो जनरल कंपटीशन है, उसमें देखिएगा इस तरह का क्वेश्चन जो आएगा इसी पैटर्न पे रहेगा। इसीलिए मैंने आपको सारा थ्योरी क्लास में सारा फॉर्मूला, सारा तरीका कि कैसे फॉर्मूला आया, क्वेश्चन का एग्जाम्पल कुछ बताए हुए हैं और बहुत सारे एग्जाम्पल आपको दिए थे। हर एक टाइप पर कम से कम दो, दो से ज़्यादा क्वेश्चन, लेकिन कम से कम मैंने दो क्वेश्चन लिया और दो क्वेश्चन को बताकर फॉर्मूला को प्रूव भी किए और आज कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग अगला चलते हैं। अगला देखिए आठ नंबर। अब यहाँ पे देखिए प्लस माइनस के फॉर्म में आपका क्वेश्चन आ गया। याद होगा प्लस माइनस वाला, प्लस माइनस वाला क्वेश्चन का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, अगर पहले प्लस है तो फॉर्मूला होता है फोर ए। याद होगा कि जब प्लस माइनस के फॉर्म में जब क्वेश्चन होता है तो फॉर्मूला क्या होता है, four A minus three plus one by two. अगर यही पहले माइनस रहता तब प्लस रहता, माइनस रहता प्लस रहता, तो इस प्लस की जगह पर क्या कर देते थे, माइनस कर देते थे, याद है। तो हम लोग इस फॉर्मूला पे इस क्वेश्चन को हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, क्योंकि यहाँ पे प्लस माइनस प्लस माइनस के फॉर्म में क्वेश्चन है। ये भी आपको टाइप याद कीजिए, जब आठ टाइप बताए थे इसमें, उसी में का ये एक टाइप है, याद होगा। अब जरा देखिए, अब इस क्वेश्चन को जब बनाना स्टार्ट कीजिएगा, आपको हम याद दिला दें कि ये किस पर आधारित है। इस तरह से question a plus root under a minus root under a plus root under a, इस तरह से ये इन्फिनाइट तक जाता था, आप लोग को याद होगा। और इसको हम x मानते थे और x का फॉर्मूला लाते थे root under four a minus three plus one by कितना, टू लाते थे। इसी फॉर्मूला पर यहाँ पे हम ये क्वेश्चन बताने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आप क्या कीजिए, वैल्यू को रखिए, तो फोर इंटू ए के जगह पर four minus three plus one by two, ये हो जाएगा चरचौ का सोलह, सोलह माइनस कितना तीन प्लस वन बाई टू, सोलह में से तीन जाएगा तेरह बचेगा और तेरह प्लस रूट अंडर तेरह plus one by two, option कौन सा जाएगा, ये ही ऑप्शन जाएगा। उम्मीद है कि इस बात को आप आसानी से समझे होंगे। चलिए यहाँ पे सॉरी ए नहीं होगा, माई मिस्टेक, टू ना है नीचे, तो ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा, सी नंबर आपका ऑप्शन जाएगा। उम्मीद है कि इस तरह का आप क्वेश्चन आसानी से समझ गए होंगे, ध्यान में आ रहा होगा सारा बात, ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, ठीक है। अब जरा देखिए आगे का हम लोग बात करते हैं, तो ये क्वेश्चन इस तरह का ऑप्शन नंबर ए नहीं, कौन सा जाएगा, हम ध्यान नहीं दिए, यहाँ पे थ्री है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन कौन सा जाएगा, टू वाला ऑप्शन जाएगा, यानी सी नंबर ऑप्शन जाएगा। उम्मीद है कि इस तरह का क्वेश्चन आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। उसी तरह से यहाँ देखिए अब माइनस प्लस पे आ गया, किस पे आ गया, माइनस। अभी हमने बताया कि प्लस माइनस पे होगा, अब किस पे आ गया, माइनस प्लस पे ये आपका क्वेश्चन आ गया। यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, यह माइनस है, प्लस है। तो इसको भी जब हम बताए हुए थे तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, रूट अंडर फोर ए, याद आ रहा है कि नहीं, four a minus three minus one by two. अगर प्लस रहेगा तो यहाँ पे प्लस देंगे और अगर माइनस रहेगा तो यहाँ पे क्या दे देंगे, माइनस। अब यहाँ पे वैल्यू रखिए, ए के जगह पे क्या लिख देंगे, सेवन माइनस थ्री, ओके। उसके बाद देखिए, उसके बाद यहाँ पे क्या है, माइनस वन बाई कितना, टू, ये कितना हो जाएगा, सच्चों का अट्ठाईस माइनस तीन, उसके बाद माइनस वन बटा में कितना, टू, यहाँ पे आ जाएगा पच्चीस माइनस वन बाई टू। पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है, पाँच में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, चार, और चार में दो से भाग कीजिएगा तो आंसर कितना आ जाएगा, दो, यानी ऑप्शन कौन सा जाएगा, सी। उम्मीद है कि सारी बात आपको याद भी आ रही है और आपको समझ में भी आ रहा होगा कि क्वेश्चन कैसे हम इसको बना रहे हैं। याद आ रहा है कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताएंगे। अब क्वेश्चन नंबर दस पे आते हैं। अब दस नंबर क्वेश्चन जब आप बनाना स्टार्ट कीजिए कीजिएगा तो आपको याद होगा कि इस टाइप का भी आपको हम क्वेश्चन बताए थे। याद कीजिए कि जब इस टाइप का जो फॉर्मूला था वो कुछ इस तरह से था, root under a plus b फिर root under a minus b, फिर root under a plus b dot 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 infinite तक। याद आ रहा है? इस तरह का क्वेश्चन था और हम आपको बताए थे यहाँ पे x का फॉर्मूला आपके सामने बताए हुए थे कि ये क्वेश्चन इस तरह का हम लोग कैसे बनाएंगे। इसका फॉर्मूला बताए थे root under four a minus three b square plus b by two. अगर यहाँ पे प्लस है तो, अगर यहाँ शुरू में माइनस कर दे तो यहाँ पे प्लस के जगह पर क्या हो जाएगा आपका माइनस होगा। याद होगा कि इस तरह का भी क्वेश्चन आपको हम बताए हुए हैं। तो यहाँ जब आप बनाइएगा तो x का फॉर्मूला क्या होता है, root under four a minus three b square plus, क्योंकि पहले प्लस है, बी बाई कितना टू। वैल्यू को रखिए, ए के जगह पर क्या लिख दीजिएगा आप, ए के जगह पर आप लिख दीजिएगा कितना seven minus three b square, तो बी के जगह पर कितना है थ्री ही है, तो थ्री का स्क्वायर हो गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, देखिए एक मिनट, अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, b के जगह पर क्या लिख देंगे, b के जगह पर आपका थ्री है, बाई कितना टू। अब यहाँ देखिए सौ चौक अट्ठाईस और तीन का स्क्वायर नौ, नौ तिया कितना हो जाएगा सत्ताईस, अब प्लस थ्री बाई कितना टू, अट्ठाईस में से सत्ताईस जाएगा कितना बचेगा आपका एक बचेगा, अब प्लस थ्री बाई टू, एक का वर्गमूल तो एक ही होता है, एक प्लस तीन बटा में दो, चार बटा दो, ये कटेगा, ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा सी नंबर आपका ऑप्शन जाएगा। उम्मीद है कि इस तरह का भी क्वेश्चन अगर आपको आए, देख रहे हैं कि जितने भी आपको टाइप बताए थे उस टाइप का सारा क्वेश्चन हम आपको लेकर आए हैं जो एग्जामिनेशन में पूछे गए। अगला क्वेश्चन है ये, अब याद कीजिए इस तरह का क्वेश्चन याद है कि नहीं, आपको हम बताए थे जैसे रूट अंडर, अभी इन्फिनाइट तक बात चल रहा था, देखिए इन्फिनाइट तक, अभी इन्फिनाइट तक नहीं जाएगा, एन तक जाएगा, जैसे ए ए ए ए और ये कहाँ तक जाएगा एन। तो इसका हम फॉर्मूला आपको बहुत ही आसानी तरीका से बताए थे, याद है कि नहीं है। इसको हम कैसे बताए थे, अब यहाँ पे जब x का वैल्यू निकालते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, सब इनटू के फॉर्म में है, अगर इन्फिनाइट के फॉर्म में रहता तो हम बोल देते कि यही इसका क्या होता है आंसर होता है। तो ऐसे क्वेश्चन में बताए थे कि यहाँ पे क्या छिपा हुआ है, दो छिपा हुआ है, क्या छिपा हुआ है दो, तो यहाँ पे दो लिख दीजिए। कितना बार गया है एन बार, टू पर पावर कितना हो गया एन बार हो गया। और उसके बाद हम लोग जब बात करते हैं तो ऊपर में क्या लिखते हैं टू पर पावर एन माइनस वन करते हैं, याद आ रहा है कि नहीं। इस तरह का क्वेश्चन आपको हम फॉर्मूला पे बताए हुए थे। अब जरा देखिए यहाँ जब इसको बनाइएगा, यहाँ पे दो दो छिपा है तो आप यहाँ पे ए पे भी लिख देते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ना, ये यहाँ पे आपको तरीका बताए हुए थे, याद होगा। अब चलिए इस क्वेश्चन को बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए सेवन है और ये पावर में लिखते हैं, याद है ना, ए के पावर में लिखते हैं, ऐसा नहीं आपको हम बता दें, रुक जाइए।
जैसे ये जो आप लिख रहे हैं ये किसका पावर आता है, ए का। चलिए और हम क्लीन में लिख देते हैं। चलिए जैसे हम कहे थे कि x का जब अगर आपको वैल्यू लिखना है तो x का फॉर्मूला क्या होता है, ए, ए पे पावर कितना होता है, टू पर पावर एन, और यहाँ हो जाता है टू पर पावर एन माइनस वन। ये आपको फॉर्मूला बताया था, याद होगा। तो इस क्वेश्चन को बनाना है तो ये तो एन बार गया और ये कितना बार गया है, चार बार गया है। तो इसको बनाने के लिए देख लेते हैं रूट कितना बार है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। यानी यहाँ चूंकि दो छिपा हुआ है, कितना छिपा हुआ है, दो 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 दो, तो यहाँ टू पर पावर चार कर दीजिए, कितना आएगा, सोलह आएगा। अब ये सोलह आया, अब आंसर बोले कि इसका क्या है, तो बेस है सात, नीचे क्या कर दीजिए सोलह, देखिए टू पर पावर एन और ऊपर एगो कम कर दीजिए, कितना होगा पंद्रह। तो इसका आंसर क्या होगा, सात पे पावर पंद्रह बटा सोलह। ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा, डी नंबर जाएगा। जो बच्चे अगर शुरू से पढ़े होंगे उनको सारी बात आपको समझ में आ रही होगी। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग बारह में जाते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन कितना बार था, चार बार था, एक दो तीन चार। अब देखिए कितना बार गया है, टेन टाइम्स गया है। टेन टाइम्स घबराना नहीं है, टेन बार गया है और सब जगह क्या छिपा है, दो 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 दो, तो दो कै बार हो जाएगा, दस बार हो जाएगा। दो पर पावर दस कितना होता है, दस सौ चौबीस, दो गुना दो गुना दो गुना दो, दो चार आठ सोलह बत्तीस, चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह, दस सौ चौबीस। अब जब हम कहें कि इसका आंसर क्या होगा, तो सात बेस में हो गया, पावर में क्या लिखिए दस सौ चौबीस और ऊपर एगो कम कर दीजिए दस सौ तेईस। याद होगा ये टू वाला है, उसी तरह से हम थ्री वाला भी क्वेश्चन लेकर आए होंगे। अब देखिए ये इन्फिनाइट है, इन्फिनाइट रहता है तो बड़ा हल्का होता है, इन्फिनाइट है ना डायरेक्ट आंसर सात हो जाता है। आपको बताया है कैसे होता है, याद होगा कि अगर इन्फिनाइट हो तो इसका आंसर सात होगा। कैसे होगा, तो आप दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर कीजिएगा वहां से वैल्यू निकल जाएगा। जब आपको थ्योरी बताए थे तो वहां पे समझाए थे कि अगर रूट वाला इनटू में हो और इन्फिनाइट तक जाए तो उसका आंसर वही हो जाता है। जैसे मैं यहाँ पे लिख दूँ पाँच सौ, फिर यहाँ पे रूट अंडर पाँच सौ, फिर यहाँ पे पाँच सौ, और ये अगर इन्फिनाइट में चला जाए, और ये सब कौन चीज़ में है, इनटू में है, प्लस माइनस में नहीं है, तो ऐसे क्वेश्चन का अगर हम पूछे कि आंसर क्या है तो हम लोग बोल देंगे क्या पाँच सौ। समझ में आया कि नहीं? जैसे हमने क्या बोला, रूट अंडर आठ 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 आठ, और ये इन्फिनाइट तक, हम बोले कि इसका आंसर क्या होगा, तो हम डायरेक्ट बोल देंगे क्या आठ, इसका आंसर क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अब जरा देखिए ये क्वेश्चन थ्री वाला आ गया, तो थ्री का कंसेप्ट आपको हम बताए थे कि पहले यहाँ पे क्या कर दीजिए, सेवन बेस में जो है आपको अंदर रूट में जो है सेवन तो सेवन। अब यहाँ पे तीन कै बार गया है, root cube root cube root कितना बार गया है, तीन बार, यहाँ तीन पर पावर तीन दे दीजिए। आई बात समझ में? देखिए एक चीज और समझिए, आप समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे ये क्वेश्चन बनाए हैं ना, ये वाला क्वेश्चन देखिए आपको बता रहे हैं।
ये वाला जो क्वेश्चन बनाए हैं, इसी क्वेश्चन को देखिए हम कैसे बनाए उसको समझिएगा। जैसे यहाँ पे बेस में क्या है सात, और यहाँ पे कितना बार गया है दस बार, तो यहाँ टू पर पावर टेन करते हैं, और ऊपर क्या करते हैं टू पर पावर टेन माइनस वन करते हैं, यही ना करते हैं। तो यहाँ सात टू पर पावर टेन का मतलब क्या हो गया दस सौ चौबीस, और ये टू पर पावर टेन का मतलब दस सौ चौबीस माइनस एक, दस सौ चौबीस में से अगर आप यहाँ से एक माइनस कीजिएगा तो क्या आएगा दस सौ तेईस बटा दस सौ चौबीस। ये तो दो का केस है, बट अगर आपके सामने तीन का केस आ जाए, यहाँ पे देखिए क्यूब रूट का केस आ जाए, तो उसको ऐसे देखिए कैसे बनाइए, कितना बार गया है तीन बार, तो तीन पर पावर तीन, और ऊपर में क्या लिखते हैं तीन पर पावर जीरो, तीन पर पावर एक, तीन पर पावर दो, इससे ज़्यादा नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ तीन है, तीन से एगो कम लिखते हैं। अब यहाँ पे देखिए सात, तीन पर पावर तीन सत्ताईस होगा, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस। कोई भी अंक पे पावर जीरो होता है वैल्यू वन, आपको मालूम है ना, अगर बेस में एन है उस पर पावर जीरो कर दीजिएगा वैल्यू वन होगा। तीन पर पावर एक तीन, और तीन का स्क्वायर नौ होता है, नौ तीन बारह एक कितना हो गया तेरह, इसका आंसर क्या होगा सात पे पावर तेरह बटा सत्ताईस। कौन सा ऑप्शन जाएगा डी नंबर ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन डी नंबर आपका ऑप्शन जाएगा। इसी पे और क्वेश्चन देख लीजिए, मान लीजिए यहाँ पे पाँच, यहाँ पे दो दे दिए, फिर यहाँ पाँच दो दे दिए, पाँच दो दे दिए, फिर यहाँ पे दे दिए पाँच, इस तरह से हम दे दिए। कितना बार लिखे हैं चार बार। हम कहें कि इसका वैल्यू क्या होगा, तो सबसे पहले एक मिनट एक मिनट, अंदर न टू है बाहर पाँच है, चलिए यहाँ पे टू हो गया, यहाँ पे टू, फिर यहाँ पे हम मान लीजिए पाँच दे दिए और फिर यहाँ पे टू दे दिए, कितना बार गया एक दो तीन चार। मैं कहूँ कि इसका आंसर क्या होगा, तो टू दे दीजिए, क्योंकि रूट में क्या है टू है, और क्यूब यानी रूट के अंदर टू है और इस पे क्यूब रूट है, तो सबसे पहले पाँच दे दीजिए, कितना बार गया है चार बार, तो पाँच पर पावर कितना हो जाएगा चार, और ऊपर एगो कम लिखिएगा जीरो वन, फिर यहाँ पे टू और यहाँ पे क्या लिखिएगा थ्री। अब यहाँ पे आगे अगर आप बढ़ाते हैं तो पाँच को चार बार गुना कीजिएगा कितना होगा पचास पच्चीस, पच्चीस पर से सवा सौ, और सवा सौ में पाँच से गुना कीजिएगा छः सौ पच्चीस होगा। और यहाँ कोई भी अंक पे पावर जीरो वैल्यू वन, पाँच पर पावर एक पाँच, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, और ये हो गया एक सौ पच्चीस, तो कितना हो जाएगा एक सौ पचास, एक सौ छप्पन हो जाएगा, यानी टू पे पावर एक सौ छप्पन बटा कितना आएगा छः सौ पच्चीस। यानी दो वाला में क्या करते हैं, जो आपका बेस में रहे जो आपका बेस में रहे उससे एगो कम होता है दो वाला केस में, बट तीन वाला केस में यानी दो के बाद जितना केस होगा, ऐसा नहीं कि नीचे सत्ताईस है तो ऊपर छब्बीस लिख देंगे, उसको निकालना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए नीचे 625 है तो क्या 624 लिखे, ऊपर आपको बनाना पड़ेगा। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन को बनाना है, ये, ये फोर अंदर है मेरे भाई, ये फोर कहाँ पे है, अंदर में है। घबराइएगा, ये मत समझिएगा कि ये फोर बाहर है, ये फोर आपका कहाँ है, अंदर में है, ये फोर आपका अंदर में है, फोर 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 और टू पर है। तो इसको कैसे बनाएंगे अभी सिखाए हैं। टू पे ये फोर कितना बार है, चार बार, तो फोर पे पावर फोर दे दीजिए, फोर पे पावर कितना दे दीजिए, फोर दे दीजिए। और ऊपर क्या लिखिए, जैसे इधर लिखे है ना, फाइव कितना बार है, चार बार, तो पाँच पे पावर चार, तीन कै बार है, एक दो तीन, तो तीन पर पावर तीन, क्योंकि यहाँ अंदर क्यूब रूट है, यहाँ फिफ्थ रूट है और यहाँ पे क्या है, फोर्थ रूट है, फोर्थ रूट फोर बार गया और ऊपर लिख दीजिए जीरो वन वन, फिर क्या लिखेंगे टू और थ्री पे स्टॉप कर जाएगा, हमेशा ऊपर एगो कम। जब इसको बनाएंगे तो यहाँ पे चार पर पावर चार कितना हो जाएगा, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, और चौंसठ में चार से गुना कीजिएगा दो सौ छप्पन, और ये एक हो जाएगा, फिर चार हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा सोलह, और ये चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, इसको जोड़ दीजिए, छः चार दस, चार चौदह, एक कितना पंद्रह, तो यहाँ पे पंद्रह का पाँच एक लिख दिए, छः एक सात और एक आठ, कितना आ जाएगा पचासी बटा दो सौ सोलह। कौन सा ऑप्शन जाएगा, सी नंबर ऑप्शन जाएगा। चलिए ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। तो उम्मीद है कि जो आपको मैंने पंद्रह क्वेश्चन बताया वो सारे थ्योरी बेस्ड था, और इतना क्वेश्चन बनाने के बाद आपको दो फायदा हुआ, पहले भी बोले हैं। पहला, क्वेश्चन का पैटर्न पता चला, दूसरा जितना भी आप पीछे पढ़े हैं सारा बात आपके सामने ला दिया। इसके पहले भी simplification का एक क्वेश्चन का वीडियो बनाए थे आपको और डाले हुए थे, शायद तीसरा चौथा नंबर वो लेक्चर नंबर है, जिसमें आपको इस तरह का क्वेश्चन बताए थे गुना वाला, याद होगा, इस तरह का हम क्वेश्चन पढ़ाए हुए हैं, याद होगा। तो इसका भी एक वीडियो डाले, simplification का भी डाले। कुछ और बातें हैं तो अगर हम नया टॉपिक डालेंगे इसके बाद तो उसमें दो चार क्वेश्चन और टाइप है उसको बताएंगे। लेकिन इतना अगर आपको हम पैटर्न बताएं तो जितने भी आपको थ्योरी बताए हैं वो आपको क्लियर हो गया होगा, एग्जाम का एक पैटर्न का पता चल गया होगा कि एग्जामिनेशन में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको आज का सेशन बेहतर लगा, क्योंकि सिलेक्टिव क्वेश्चन है, अगर आपको बेहतर लगा तो जरूर लाइक करेंगे, दोस्तों में शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कई नए टॉपिक के साथ, या इसी में कुछ अगर देखेंगे सिलेक्टिव क्वेश्चन होगा तो हम बताएंगे, नहीं तो आप अपना कोई भी आ, बुक उठाइए सेट का, आ, कोई भी मैथमेटिक्स का अर्थमेटिक है जिसमें एडवांस है, नंबर सिस्टम है, वो वाला बुक उठाइए और बनाइए, आपको पता चलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।